तो दुस्तों यहाँ पर आज की वीडियो में हम बात करेंगे Redmi Note 5 Pro के लिए और Redmi Note 5 के लिए MIUI 12 का stable update आपको कब तक देखने के लिए मिलेगा दुस्तों यहाँ पर मैं इसके बारे मैं पहले भी एक वीडियो में आपको बता चुका था यह आपको बता तक देखने के मिलेगा लेकिन यहाँ पर दुस्तों कई बार कुछ नहीं नहीं ऐसे मतलब स्क्रीन शॉट या फिर नहीं शेडियूल है लिक होते जा रहे मतलब वह फेक भी है यहाँ पर कई लोग उसका वरुसा भी कर रहे हैं यहाँ पर दुस्तों आप लोग को पता ही होगा बीच में कई सारे स्क्रीन शॉट लीक हुए थे लेकिन दुस्तों यह सारे ही स्क्रीन शॉट फेक थे तो यहाँ पर मैं आपको क्लियरली बता देता हूँ रेडमी नोट फाइप प्रो का डिवाइस अगर आप लोग यूज करते तो इसके लिए मी वाइट का अपडेट आपको आने तो वीडियो में भी यही बताया था कि end of September तक आपको वेट करना है दोस्तों end of September के बाद आपको कई user को मतलब कुछ user को यह update देखने के लिए मिलना स्टार्ट हो सकता है यहां दोस्तों तो यहaं पर आप लोग तो पता डाइरेक्ट आपको स्टेबल जी मिलेगा कोई बेटा यूजर किसी के लिए कोई अपडेट नहीं मिलेekा डाईरेक्ट स्टेबल ही मिलेगा तो यहां पर आप लोग को end of September तो वेट करना है है तो आपको कोई अक्टोबर मे यह update आपको जरूर देखने के लिए मिलेगा अब दोस्ते यहाँ पर October में भी पता ने यह update कितने यूजर को Xiaomi देती है यह तो दोस्तो उनी के हाथ में है लेकिन यहाँ पर कुछ हद तक काफी यूजर को यह update जरूर देखने के लिए मिलेगा September end होते के साथ October start होने के साथ ही यह update आपको जरूर दे दिया जाएगा me you are 12 stable का तो यहाँ पर आप लोग समझ गए होंगे कि आप लोग को कब तक वेट करना है Redmi Note 5 5 Pro के यूजर को तो यहाँ पर जादा कोई भी अगर यहाँ पर कोई screenshot आती है ऐसे fake वाली तो उस पर तुरंद भरोसा मत करिये कोई भी update होता है कोई पैसा नहीं लगता है जब भी update आएगी मैं आपको वीडियो बना कर जरूर बता दूँगा अब ही के लिए इतना मिलते हैं के लिए वीडियो में आप